नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 22 मार्च और मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में आज हम पढ़ेंगे 22 मार्च की करंट अफेयर। तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हमने कल करे थे 1 मार्च से लेकर 15 मार्च तक की करंट अफेयर, ठीक है, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अगर आपको उस वीडियो को देखना है तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, आप देख सकते हो। दोस्तों सबसे पहले कर लेते हैं हमने जो कल करंट अफेयर पढ़े थे उसका रिवीजन, उसके बाद स्टार्ट करेंगे हम आज की करंट अफेयर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रिवीजन के साथ। देखिए आज है 22 मार्च, यानी आज क्या है वर्ल्ड वाटर डे, यानी विश्व जल दिवस है आज। और विश्व जल दिवस इसको पहली बार कब मनाया था? तो इसको पहली बार मनाया था 1993 में, ठीक है। कहाँ पर इसकी शुरुआत हुई थी? तो इसकी शुरुआत हुई थी रियो डी जेनेरियो से, यानी ब्राज़ील से इसकी शुरुआत हुई थी। और 2020 में इसकी थीम क्या थी? तो 2020 में इसकी थीम थी जल और जलवायु परिवर्तन, यानी वाटर एंड क्लाइमेट चेंज। और बात करें अभी 2021 में इसकी थीम क्या है, तो इस 21 में इसकी थीम है valuing water and a conversation about what water means to you. दोस्तों आज से आपको डेली एक दिवस, जो भी उस दिन किस दिवस के रूप में मनाया जा रहा है, उसको हम डेली डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब करते हैं हम रिवीजन। चलिए अब करते हैं रिवीजन। तो भोज विश्वविद्यालय भोपाल विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश के सभी सरकारी कॉलेजों में स्टडी सेंटर शुरू करेगा, ठीक है। तो कौन सा विश्वविद्यालय? भोज विश्वविद्यालय। और बात करें भोज विश्वविद्यालय की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1991 में, ठीक है। और इसके अभी कुला-, कुलपति कौन है? तो इसके कुलपति है डॉक्टर जयंत सोलवनकर। दोस्तों कल हमने एक क्वेश्चन किया था कि मध्य प्रदेश का सबसे पहला विश्वविद्यालय कौन सा है, तो वो था डॉक्टर हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय, ठीक है। ये मध्य प्रदेश का सबसे पहला विश्वविद्यालय था। और जो डॉक्टर हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय है, इसकी स्थापना हुई थी 1946 में। और इसकी स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना की थी डॉक्टर हरिसिंह गौर ने। तब उसका नाम क्या था? सागर यूनिवर्सिटी था। बाकी उसके बाद 1983 में, कब? 1983 में इसका नाम पड़ा डा-, डॉक्टर हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय कर दिया गया, ठीक है। तो कब किया गया? 1983 में। और भोज विश्वविद्यालय भोपाल में ही रामायण के विभिन्न वैज्ञानिक पहलुओं पर एक साल के डिप्लोमा कोर्स की शुरुआत करने वाला देश का पहला विश्वविद्यालय कौन सा? भोज विश्वविद्यालय। फिर उसके बाद Miss Teen Miss and Mrs MP competition का आयोजन 22 मार्च यानी आज किया जाएगा। कहाँ पर? हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में मध्य प्रदेश राज्य तीरंदाजी एकेडमी के मुस्कान किरार और रागिनी मार्को दोनों खिलाड़ी भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करेगी। और बात करें वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स की, तो देखिए ये कब होंगे? ये होंगे 18 से 29 अगस्त चाइना के चेंगडू में होंगे, ठीक है। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स, इसमें मध्य प्रदेश के अभी चार खिलाड़ी भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करेंगे। तो वो चार खिलाड़ी कौन-कौन से हैं? देखिए, दो तो तीरंदाजी से हो गई, कौन-कौन? मुस्कान किरार और रागिनी मार्को, और एक जूडो से है, तो वो कौन है? मुस्कान सौंधिया है जूडो से, और एक है कौन? आ, गौरव यादव, ये मार्शल आर्ट से है। तो कितने खिलाड़ी हो गए अभी मध्य प्रदेश के? चार खिलाड़ी हो गए। आगे और भी हो सकता है कि और भी खिलाड़ी ऐड किए जाए, ठीक है। तो अभी चार खिलाड़ी के नाम याद रखिएगा, गौरव यादव मार्शल आर्ट से, मुस्कान सोंधिया जूडो से, और मुस्कान किरार और रागिनी मार्को ये है तीरंदाज अकादमी से। अच्छा, मध्य प्रदेश की तीरंदाज एकेडमी कहाँ पर है? तो ये है जबलपुर में, हमारे मध्य प्रदेश की संस्कारधानी जबलपुर में। और ये भी याद रखिएगा कि जो मुस्कान किरार है, इनको देखिए 2018 का एकलव्य पुरस्कार मिला है, ठीक है, मुस्कान किरार को, और 2019 का विक्रम पुरस्कार भी मिला है मुस्कान किरार को। मध्य प्रदेश के युवा वैज्ञानिक प्रतिभाओं को रिसर्च के लिए, यहाँ पर रिसर्च लिखा है, तो रिसर्च के लिए प्रेरित और प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से छत्तीसवीं मध्य प्रदेश युवा वैज्ञानिक कांग्रेस का आयोजन तेईस मार्च से लेकर 26 मार्च तक की किया जाएगा। तो इसकी मेज़बानी कौन सा विश्वविद्यालय करेगा, ये है क्वेश्चन। तो इसकी मेज़बानी करेगा विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन करेगा, ठीक है। और बात करें विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन की, तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है, 1957 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसके अभी कुलपति कौन है? तो इसके कुलपति है एस एस पांडे है, ठीक है। हाल ही में मध्य प्रदेश में ग्रीन इंडिया मिशन में हुए कार्यों को किसके द्वारा सराहा गया है? तो ये सराहा गया है विश्व बैंक के द्वारा, वर्ल्ड बैंक के द्वारा सराहा गया है। और बात करें वर्ल्ड बैंक की, तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवालीस में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वाशिंगटन, वाशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। और बात करें अभी इसके जो प्रेसिडेंट है वो कौन है? डेविड मालपास है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम आज के करंट अफेयर। तो हाल ही में मध्य प्रदेश के पूर्व लोकसभा सांसद श्री सूरज भान सोलंकी जी का निधन हो गया। तो यह किस लोकसभा सीट से सांसद रहे हैं? तो ये रहे हैं धार डिस्ट्रिक्ट से सांसद। कब रहे थे सांसद? 1989 और 1991 में, ठीक है, उन्नीस सौ उनब्बे और उन्नीस सौ इक्यानवे में ये सांसद रह चुके हैं। और किस पार्टी से थे सांसद? तो ये कांग्रेस पार्टी से थे, ठीक है, तो याद रखिएगा। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। मध्य प्रदेश के कैप्टन सुरेंद्र सिंह यादव विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को फतह करेंगे, तो इनका संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो इनका संबंध है मध्य प्रदेश के निमाड़ी डिस्ट्रिक्ट से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। और ये है सुरेंद्र सिंह यादव और ये है भावना डहरिया, ठीक है, ये निमाड़ी डिस्ट्रिक्ट से है और ये छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से है। और भावना डहरिया ने आ, कब 26 मई 2019 में इन्होंने माउंट एवरेस्ट फतह किया था, ठीक है। और ये छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से है, याद रखिएगा। और देखिए भावना डहरिया ने सुरेंद्र सिंह यादव को अब जब वो माउंट एवरेस्ट पर थी तो उसकी एक पिक भेंट की है, ठीक है। अच्छा, बात करें हम यहाँ माउंट एवरेस्ट की, तो इसकी ऊंचाई कितनी है? 8850 मीटर इसकी ऊंचाई है। और ये कहाँ पर स्थित है? ये नेपाल देश में है, ठीक है। तो याद रखिएगा नेपाल में है माउंट एवरेस्ट। और इसे नेपाल में क्या बोला जाता है माउंट एवरेस्ट को? इसको बोला जाता है सगरमाथा, ठीक है। और सुरेंद्र सिंह यादव जी भावना डहरिया से प्रेरित होकर उनके मार्गदर्शन में दुनिया की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट को फतह करने 30 मार्च को रवाना हो गए। और ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की विशेष उपस्थिति में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई के लिए लखनऊ से रवाना हो गए। और इसके बाद 30 मार्च को लखनऊ में अपने स्कूल जाएंगे। उसके बाद 31 मार्च को नई दिल्ली से काठमांडू पहुंचकर माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की 2 महीनों की तैयारी शुरू करेंगे, ठीक है। और ये 3 जून को अभियान पूरा करके अपने स्वदेश लौट आएंगे। दिल्ली में आयोजित ISSF world cup shooting प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग एकेडमी के खिलाड़ी ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने देश को कौन सा पदक दिलाया है? तो ये दिलाया है इन्होंने रजत पदक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और देखिए मात्र दो नंबर, दो पॉइंट से ये गोल्ड मेडल जीते जीते रह गए हैं, ठीक है। तो इनको हमारे इंडिया की टीम को मिले है 14 पॉइंट और जो यूनाइटेड स्टेट अमेरिका है उनको मिले 16 पॉइंट। तो गोल्ड मेडल किसने जीता है? अमेरिका ने जीता है। और सिल्वर मेडल किसने जीता है? इंडिया ने। और 18 से 29 मार्च 2021 तक आयोजित ISSF world cup shooting प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग एकेडमी के प्रतिभावान खिलाड़ी ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने देश को रजत पदक दिलाया। और ऐश्वर्य प्रताप ने यह पदक 10 मीटर एयर राइफल्स टीम स्पर्धा में 14 अंकों के साथ अर्जित किया। और एयरफोर्स के खिलाड़ी दीपक कुमार और आर्मी के पंकज कुमार टीम में शामिल थे। और यूएसए के खिलाड़ी ने 14 अंक हासिल कर पहला स्थान और कोरिया ने तीसरा स्थान हासिल किया है। तो ये है ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर। अच्छा, ये किस डिस्ट्रिक्ट से है मध्य प्रदेश के? तो ये खरगोन डिस्ट्रिक्ट से है, ठीक है। और मध्य प्रदेश की शूटिंग एकेडमी कहाँ पर है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में है। मध्य प्रदेश के किस जिले की महिलाओं ने पातालकोट चिरौंजी को नई पहचान दिलाई है? तो ये किस जिले में है? तो ये छिंदवाड़ा जिले की। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। छिंदवाड़ा जिले की महिलाओं ने पातालकोट चिरौंजी को नई पहचान दिलाई है। तो यहाँ देखिए तो छिंदवाड़ा जिला प्रशासन की पहल के बाद तामिया के ग्राम डोंगरा की महिलाओं ने पातालकोट चिरौंजी को नई पहचान दिलाई है।
और ग्रामीण आजीविका मिशन से जुड़कर तामिया के ग्राम डोंगरा की महिलाएं चिरौंजी प्रसंस्करण यूनिट का संचालन कर रही है। और पातालकोट चिरौंजी ऑर्डर पर जिले के स्थानीय बाजार के साथ ही भोपाल और गुजरात में भी सप्लाई की जा रही है। दोस्तों क्या हो रहा था, आ, पहले ये क्या है, जो चिरौंजी की गुठलियाँ रहती थी उनको बेच लिया करते थे, तो उससे क्या है जो बिचौलिए लोग रहते थे वो कम दाम में खरीदते थे इनको। और अब इन्होंने क्या किया है, खुद चिरौंजी बना रही है ये, ठीक है, तो दाम भी डबल मिल रहे हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ओमकारेश्वर के नर्मदा तट पर एक घाट का नाम किसके नाम पर निर्मित कराने की घोषणा की है? तो ये की गई है स्वर्गीय नंद कुमार सिंह चौहान, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। और जो स्वर्गीय नंद कुमार सिंह चौहान जी थे, इनका हाल ही में निधन हो गया था। ये किस जिले से लोकसभा सांसद थे? तो ये खंडवा डिस्ट्रिक्ट से लोकसभा सांसद थे। और मुख्यमंत्री ने ओमकारेश्वर के नागर घाट पर श्रद्धांजलि सभा में नर्मदा तट पर एक घाट स्वर्गीय नंदू भैया, इनको प्यार से नंदू भैया नाम से जानते थे, इनके नाम पर निर्मित कराने की घोषणा की है। और नंदू भैया की स्मृति में एक विस्तृत ग्रंथ भी लिखा जाएगा और खंडवा में मेडिकल कॉलेज का नाम नंदू भैया के नाम पर ही रखा जाएगा। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। तो मध्य प्रदेश का पहला इंजीनियरिंग क्लस्टर किस जिले में बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। और ये कहाँ पर बनाया जाएगा? तो ये भोपाल के गोविंदपुरा औद्योगिक क्षेत्र में, ठीक है। और इसको केंद्र सरकार से मंजूरी भी मिल गई है और इसके बनने से औद्योगिक क्षेत्र के लगभग एक हज़ार उद्योगों को सीधा फायदा होगा और यहाँ लगभग तीन हज़ार लोगों को रोजगार मिलेगा और क्लस्टर बन जाने से कम से कम बारह सौ और लोगों को रोजगार मिलेगा, ठीक है। और औद्योगिक क्षेत्र का टर्नओवर साढ़े सात सौ करोड़ से बढ़कर पंद्रह सौ करोड़ तक होने का अनुमान है और छः महीने में इसका निर्माण शुरू हो जाएगा और दो साल में यह पूरा भी हो जाएगा। और मध्य प्रदेश में यह पहला क्लस्टर होगा, ठीक है। मध्य प्रदेश का इंजीनियरिंग क्लस्टर पहला होगा, जो कि गोविंदपुरा इंडस्ट्री एसोसिएशन ने करीब दस साल पहले इस क्लस्टर के निर्माण के प्रस्ताव दिया था। अब होता क्या है इंजीनियरिंग क्लस्टर? तो इंजीनियरिंग क्लस्टर यानी गोविंदपुरा औद्योगिक क्षेत्रों के उद्यमियों ने एक no profit no loss company गठन की है। यह कंपनी उद्योगों को man power, raw material, testing facility, order आदि उपलब्ध कराएंगी और नगर निगम, बिजली, पुलिस और ए के वी एन जिला उद्योग केंद्र के सेंटर भी क्लस्टर में रहेंगे। कल का हमारा क्वेश्चन था, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में मध्य प्रदेश राज्य मार्शल आर्ट ताइक्वांडो एकेडमी के कौन से खिलाड़ी भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करेंगे? तो ये कौन से खिलाड़ी करेंगे? ये गौरव यादव करेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, गौरव यादव। तो देखिए यहाँ सभी लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किया है और जो बहुत अच्छा आंसर किया है प्रांजल ओझा और नेहा, इन्होंने बहुत अच्छा आंसर किया है। प्रांजल ओझा ने देखिए यहाँ पर चारों खिलाड़ियों को नाम लिखी है, ठीक है। रागिनी मार्को और मुस्कान किरार, मुस्कान सौंधिया और एक कौन, गौरव यादव, जो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में पार्टिसिपेट करने वाले हैं, मध्य प्रदेश के है ये, ठीक है। तो चारों कौन कौन से है, और जो गौरव यादव है ये मार्शल आर्ट से है, मुस्कान सौंधिया जूडो से है, और मुस्कान किरार और रागिनी मार्को ये किससे रिलेटेड है, तो ये तीरंदाजी से है। और आज का क्वेश्चन हमारे पास चौंसठ योगिनी मंदिर कहाँ स्थित है, ठीक है, तो ये है ऑप्शन। और दोस्तों लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। और ये हमारा Telegram Channel और ये हमारा Instagram Channel, इस पर रहता है डेली ट्वेंटी क्वेश्चन का क्विज, तो इसकी लिंक दी हुई है हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो। Thank you for watching this video.